नमस्कार मेरे प्यारे साथियों। दोस्तों आज मैं आपके लिए Gk/GS के 50 प्रश्नों को लेकर आया हूं दोस्तों। आइए दोस्तों इसको रिवीजन करते हैं। सबसे पहला सवाल आपके सामने है। सबसे पहला सवाल देखेंगे दोस्तों क्या कह रहा है आपके सामने, देखिएगा। सबसे पहला सवाल, ठीक है, देखिए दोस्तों सबसे पहला सवाल है कि आज़ाद हिंद फौज का गठन कब हुआ था दोस्तों। याद रखिएगा कि आज़ाद हिंद फौज का जो गठन हुआ था वो 1942 में हुआ था। कब हुआ था? 1942 में रास बिहारी बोस ने, रास बिहारी बोस ने आज़ाद हिंद फौज का स्थापना किए थे 1942 में, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। अगला सवाल देखिएगा सेकंड नंबर, दूसरा सवाल है दोस्तों आपके सामने कि भारत में प्रथम रेल किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई थी। याद रखिएगा कि भारत में जो प्रथम रेलगाड़ी चलाई गई थी वो दोस्तों लॉर्ड डलहौजी शासनकाल में चलाया गया था। कब चलाया गया था दोस्तों? याद रखिएगा 1853 में चलाया गया था। कहाँ से कहाँ तक? तो मुंबई से थाने के बीच। याद रखिएगा जो भारत में प्रथम रेलगाड़ी चलाई गई थी किसके शासनकाल में? लॉर्ड डलहौजी शासनकाल में 1853 में मुंबई से थाने के बीच। कितना किलोमीटर दोस्तों? याद रखिएगा 34 किलोमीटर। कितना किलोमीटर? 34 किलोमीटर, ठीक है दोस्तों। अगला सवाल देखिएगा थ्री नंबर सवाल आपके सामने है कि रूसी क्रांति कब हुई थी दोस्तों। याद रखिएगा कि रूसी क्रांति जो हुई थी ये 1917 में हुआ था। कब हुआ था? 1917 में रूसी क्रांति हुआ था, ठीक है। रूस के बारे में अगर बात करेंगे तो रूस की राजधानी मॉस्को होता है दोस्तों। रूस की जो मुद्रा होती है, रूस की मुद्रा रूबल होती है। क्या होती है? रूबल। वर्तमान में जो रूस के राष्ट्रपति है व्लादिमीर पुतिन है, ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। रूस जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा देश है दोस्तों। अगर पूछेगा क्षेत्रफल के दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है, वो दोस्तों रूस है, ठीक है, याद रखिएगा। अगर हम बात करेंगे दोस्तों फोर नंबर सवाल नेक्स्ट है कि इंग्लैंड का प्रथम प्रधानमंत्री कौन था। याद रखिएगा कि इंग्लैंड के जो प्रथम प्रधानमंत्री थे वो रॉबर्ट वॉलपोल थे। कौन थे? रॉबर्ट वॉलपोल जो थे वो इंग्लैंड के प्रथम प्रधानमंत्री थे दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है फाइव नंबर, फाइव नंबर सवाल है कि इंडिया हाउस कहाँ स्थित है। तो दोस्तों इंडिया हाउस जो है ये लंदन में स्थित है। कहाँ स्थित है? लंदन। और लंदन दो, जो दो है दोस्तों ये टेम्स नदी किनारे स्थित है। कौन सी नदी? टेम्स नदी के किनारे स्थित है लंदन। अगर हम बात करेंगे कि इंडिया हाउस कहाँ स्थित है? लंदन में। नेक्स्ट है सिक्स नंबर सवाल कि शिक्षा किस सूची के अंतर्गत आता है। तो याद रखिए दोस्तों शिक्षा जो आता है वो समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। कौन सी सूची? समवर्ती सूची। अगर हम बात करेंगे सूची तीन होती है, कौन कौन सा? समवर्ती सूची, संघ सूची, एक राज्य सूची। अगर तीनों सूची की अगर बात करेंगे तो इसका उल्लेख किस अनुसूची में किया गया है, तो संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची का जो उल्लेख किया गया है वो सातवीं अनुसूची में किया गया है। किस अनुसूची में? सातवीं अनुसूची में किया गया दोस्तों, ठीक है। तो शिक्षा किस सूची का विषय है? समवर्ती सूची का विषय है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, अगला सवाल आप देखिएगा, ठीक है। अगला सवाल आपके सामने है दोस्तों। नेक्स्ट देखिएगा सेवन नंबर सवाल, ठीक है। सेवन नंबर सवाल आपके सामने क्या कह रहा है, देखिए सेवन नंबर सवाल है देखिए दोस्तों सेवन नंबर सवाल है कि राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो राज्यसभा का जो पदेन अध्यक्ष होता है वो उपराष्ट्रपति होते हैं। कौन होते हैं? उपराष्ट्रपति जो होते हैं वो राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है दोस्तों, आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट है एट नंबर सवाल कि राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान जो स्थित है ये गोवा में स्थित है। कहाँ स्थित है? गोवा। दोस्तों अगर पूछेगा कि भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है क्षेत्रफल की दृष्टि से, वह दोस्तों गोवा, ठीक है। अगर याद रखिएगा दोस्तों वर्तमान में भारत में अट्ठाईस राज्य है, ठीक है, अट्ठाईस राज्य है दोस्तों और आठ केंद्र शासित प्रदेश है। कितने हैं? आठ केंद्र शासित प्रदेश और अट्ठाईस राज्य है, ठीक है। उसमें सबसे क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान, ठीक है। तो राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? गोवा, ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। अगला है दोस्तों नाइन नंबर सवाल है कि भारत का सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फॉर्म कहाँ अवस्थित है दोस्तों? तो ये अवस्थित दोस्तों अंबाला में, ठीक है, याद रखिएगा कि भारत का सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फॉर्म जो है वो अंबाला में स्थित है। नेक्स्ट है दोस्तों दस नंबर सवाल आपके सामने है कि हेमाटाइट किसका अयस्क है? यह है दोस्तों लोहा का, ठीक है। हेमाटाइट किसका अयस्क है दोस्तों? लोहा। लोहा का संकेत क्या होता है दोस्तों? याद रखिएगा लोहा का संकेत एफ ई होता है और लोहा का जो परमाणु संख्या छब्बीस होता है दोस्तों, कितना होता है? छब्बीस, ठीक है, याद रखिएगा। तो हेमाटाइट किसका अयस्क है? लोहा का। नेक्स्ट है ग्यारह नंबर सवाल देखिएगा कि जब लोहे में जंग लगता है तो लोहे का वजन क्या होगा दोस्तों? तो याद रखिएगा जब लोहे में जंग लगेगा तो लोहा का वजन क्या होगा दोस्तों? बढ़ जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है कि जब लोहे में जंग लगता है लोहा का वजन बढ़ जाता है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों बारह नंबर सवाल देखिएगा कि लाफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो नाइट्रस ऑक्साइड यानी एन टू ओ, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ, ठीक है, याद रखिएगा एन टू ओ यानी कि नाइट्रस ऑक्साइड, ये लाफिंग गैस का रासायनिक नाम होता है नाइट्रस ऑक्साइड। चलिए अगला सवाल देखते हैं, तेरह नंबर सवाल देखिएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों तेरह नंबर सवाल देखिएगा क्या कर रहा है आपके सामने। तेरह नंबर सवाल आपके सामने है दोस्तों कि महाभारत का प्राचीन नाम क्या है, ठीक है। महाभारत का प्राचीन नाम क्या है दोस्तों? याद रखिएगा वो जय संहिता है। महाभारत का प्राचीन नाम क्या है? जय संहिता, ठीक है। जय संहिता क्या है दोस्तों? महाभारत का प्राचीन नाम है। नेक्स्ट है अगला फोर्टीन नंबर सवाल कि संसार का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो संसार का जो सबसे बड़ा महासागर है वो दोस्तों प्रशांत महासागर। कौन सा है? प्रशांत महासागर संसार का सबसे बड़ा महासागर है। महासागर टोटल पांच होते हैं दोस्तों। सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर। प्रशांत महासागर का मेरियाना ट्रेंच सबसे गहरा है दोस्तों। प्रशांत महासागर का मेरियाना ट्रेंच सबसे गहरा है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला दोस्तों पंद्रह नंबर सवाल है कि बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो बांदीपुर जो राष्ट्रीय उद्यान स्थित है दोस्तों कर्नाटक में स्थित है। कहाँ स्थित है? कर्नाटक में। कर्नाटक में कौन कौन से राष्ट्रीय उद्यान है? अंसी राष्ट्रीय उद्यान, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, बन्नेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान, ये सब कहाँ है दोस्तों? कर्नाटक में है, ठीक है, याद रखिएगा। तो बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान स्थित है कर्नाटक। नेक्स्ट है सिक्सटीन नंबर कि मैसूर का शासक कौन था? वो था दोस्तों टीपू सुल्तान। कौन था? टीपू सुल्तान जो था ये मैसूर का शासक था, टीपू सुल्तान। नेक्स्ट है सत्रह नंबर सवाल आपके सामने है कि शेर शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? यह दोस्तों सासाराम में, याद रखिएगा शेर शाह का जो मकबरा स्थित है ये कहाँ स्थित है? सासाराम। नेक्स्ट है दोस्तों आपके सामने अठारह नंबर सवाल है कि भाखड़ा नांगल बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो भाखड़ा नांगल बांध परियोजना दोस्तों ये सतलज नदी पर है। किस नदी? सतलज नदी पर दोस्तों भाखड़ा नांगल बांध परियोजना सतलज नदी पर स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं अगला उन्नीस नंबर सवाल देखिएगा, ठीक है। उन्नीस नंबर सवाल आपके सामने दोस्तों देखिए, उन्नीस नंबर सवाल क्या कर आपके सामने कि बांग्लादेश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? याद रखिएगा कि बांग्लादेश को गंगा नदी, बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा के नाम से जाना जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। अगर बात करेंगे, ठीक है, कि बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से जाना जाता है, तो बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी को जमुना के नाम से जाना जाता है। वही बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा के नाम से जाना जाता है दोस्तों। अगर हम बात करेंगे बांग्लादेश के बारे में, बांग्लादेश की राजधानी क्या होता है दोस्तों? ढाका होता है। बांग्लादेश की मुद्रा टका होता है दोस्तों, ठीक है, याद रखना है। बांग्लादेश जो है भारत के पांच राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, याद रखना है। बांग्लादेश भारत के पांच राज्यों के साथ सीमा साझा करता है और बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगला देखिएगा बीस नंबर सवाल देखिए, बीस नंबर आपके सामने है कि ट्रांजिस्टर का आविष्कार कब किया गया था? ये किया गया था उन्नीस सौ अड़तालीस में, ठीक है, याद रखिएगा कि ट्रांजिस्टर का आविष्कार कब किया गया था? नाइनटीन फोर्टी एट में किया गया था। नेक्स्ट है इक्कीस नंबर सवाल आपके सामने है कि आयात निर्यात बैंक की स्थापना कब हुई थी? ये उन्नीस सौ बेरासी में हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा कि आयात निर्यात एक बैंक है जिसका स्थापना उन्नीस सौ बेरासी में किया गया था दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों बाईस नंबर सवाल देखिएगा कि एशिया की रोशनी किसे कहा जाता है दोस्तों? ये कहा जाता है दोस्तों गौतम बुद्ध को, ठीक है, गौतम बुद्ध को एशिया की रोशनी कहा जाता है। अगर बात करेंगे गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था, गौतम बुद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक है, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। जन्म की अगर बात करेंगे गौतम बुद्ध का, इनका जो मृत्यु हुआ था वो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हुई थी गौतम बुद्ध का, ठीक है दोस्तों। इनको जो ज्ञान की प्राप्ति हुआ था बोध गया में निरंजना नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुआ था दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। वो गौतम बुद्ध को एशिया की रोशनी भी कहा जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों तेईस नंबर सवाल देखिएगा, तेईस नंबर सवाल है कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? दिल्ली चलो नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा नारा किसने दिए थे? वो सुभाष चंद्र बोस ने दिए थे। सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म कब हुआ था? याद रखिएगा तेईस जनवरी, ठीक है, तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे में हुआ था, ठीक है, तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे को सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म हुआ था, इसलिए तेईस जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो पराक्रम दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा। पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? तेईस जनवरी को मनाया जाता है दोस्तों, ठीक है। अगला देखिएगा दोस्तों चौबीस नंबर सवाल, चौबीस नंबर सवाल आपके सामने है कि अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? वह दोस्तों चीन।
चीन जो है अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, ठीक है। चीन की राजधानी बीजिंग होता है दोस्तों। भारत और चीन के बीच कौन सी रेखा है? मैकमोहन रेखा, जो 1914 में इसका निर्धारित किया गया, निर्धारण किया गया था। मैकमोहन रेखा का निर्धारण कब किया गया था? 1914 में, और वो भारत और चीन के बीच है मैकमोहन रेखा, ठीक है। अगर बात करेंगे चीन की राजधानी क्या है दोस्तों? बीजिंग। चीन के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? शी जिनपिंग, ठीक है, याद रखना है। चलिए अगला देखते हैं। अगला आपके सामने दोस्तों 25 नंबर सवाल देखिएगा। 25 नंबर सवाल कह रहा है कि भारतीय संविधान पूर्ण रूप से कब लागू हुआ था? ये सवाल देखना बहुत जरूरी है दोस्तों। सवाल क्या कह रहा है कि भारतीय संविधान पूर्ण रूप से कब लागू हुआ था? तो पूर्ण रूप से जो लागू हुआ था दोस्तों 26 जनवरी 1950 में हुआ था। कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ था। संविधान बनकर तैयार कब हो गया था दोस्तों? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, याद रखिएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान बनकर तैयार हो गया था। और संविधान लागू कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। 26 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो संविधान दिवस मनाया जाता है दोस्तों, याद रखिएगा। 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है दोस्तों, ठीक है। अगर बात करेंगे 26 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। कौन सा दिवस? गणतंत्र दिवस, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना है। अगला देखिएगा 26 नंबर सवाल, 26 आपके सामने है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी परियोजना है? वो है दोस्तों दामोदर घाटी परियोजना, ठीक है, याद रखिएगा। स्वतंत्र भारत के प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना जो है कौन सी परियोजना है? दामोदर घाटी परियोजना। दामोदर घाटी परियोजना किस नदी पर है? तो वो दोस्तों दामोदर नदी पर है। किस नदी पर? दामोदर नदी, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों 27 नंबर सवाल देखिए, ठीक है, 27 नंबर सवाल कह रहा है आपके सामने, देखिएगा 27 नंबर सवाल आपके सामने है दोस्तों, देखिए 27 है दोस्तों कि नाटो का जो मुख्यालय कहाँ स्थित है? याद रखिएगा नाटो एक संगठन है दोस्तों, ठीक है। नाटो का जो मुख्यालय है वो बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में है, ठीक है, याद रखिएगा बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में नाटो का मुख्यालय स्थित है। नाटो का जो स्थापना हुआ था ये उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। कब हुआ था? 1949 को नाटो का स्थापना हुआ था। नाटो में टोटल कितना देश शामिल है दोस्तों? याद रखिएगा नाटो में टोटल जो देश शामिल है वो 32 देश शामिल है। पहले 30 था दोस्तों, दो देश और बढ़ गया है, टोटल 32 देश शामिल है नाटो में। नाटो का स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। नाटो का जो फुल फॉर्म होता है नाटो, एन ए टी ओ, ठीक है, एन ए टी ओ यानी कि नाटो का जो फुल फॉर्म होता है North Atlantic Treaty Organisation, North Atlantic Treaty Organisation NATO का फुल फॉर्म होता है। और नाटो में टोटल बत्तीस देश शामिल, नाटो का स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, ठीक है। नाटो का जो मुख्यालय है वो बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला दोस्तों 28 नंबर सवाल है, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा कि नाटो, भारत जो है नाटो में शामिल नहीं है दोस्तों, ठीक है। अगला है अट्ठाईस नंबर कि ध्यानचंद स्टेडियम कहाँ स्थित है? ये दोस्तों लखनऊ में, ठीक है। ध्यानचंद जो स्टेडियम है ये कहाँ स्थित है? लखनऊ में है। और लखनऊ जो है दोस्तों ये गोमती नदी के किनारे स्थित है। कौन सी नदी? गोमती नदी। अगला है उनतीस नंबर सवाल है कि असम राज्य का प्रमुख त्यौहार क्या है? वह दोस्तों बिहू। बिहू जो है ये असम राज्य का प्रमुख त्यौहार है। जैसे कि बिहार का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? तो बिहार का दोस्तों छठ, छठ पूजा जो है बिहार का प्रमुख त्यौहार माना जाता है। उसी तरह से कर्नाटक का प्रमुख त्यौहार क्या है? प्रमुख त्यौहार क्या है दोस्तों कर्नाटक का? वह दोस्तों यक्षगान, ठीक है। हर राज्य का एक अलग अलग अपना प्रमुख त्यौहार होता है। उसी तरह से असम राज्य का जो प्रमुख त्यौहार क्या है वह है दोस्तों बिहू, ठीक है, याद रखिएगा। असम में मेन रूप से एक भाषा बोली जाती है, उसका नाम है दोस्तों बोडो भाषा। बोडो भाषा एक है दोस्तों जो मेन रूप से बोडो भाषा ये मेन रूप से असम में बोली जाती है, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। अगला दोस्तों तीस नंबर सवाल है कि अर्जुन पुरस्कार का प्रारंभ कब से हुआ था? ठीक है, ये उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी से हुआ है, ठीक है। याद रखिएगा कि अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब से हुआ था? उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी से हुआ था, ठीक है। अगला दोस्तों इकतीस नंबर सवाल देखिएगा कि इंग्लिश चैनल पार करने वाला पहला भारतीय कौन था दोस्तों? ठीक है, याद रखिएगा कि इंग्लिश चैनल पार करने वाला जो पहला भारतीय था वो मिहिर सेन थे। कौन थे? मिहिर सेन इंग्लिश चैनल पार करने वाली पहली भारतीय, पहली भारतीय थी, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों अगला सवाल, बत्तीस नंबर सवाल देखिए दोस्तों, ठीक है, बत्तीस नंबर सवाल आपके सामने है। देखिए दोस्तों बत्तीस नंबर सवाल है दोस्तों आपके सामने कि सरदार सरोवर परियोजना, ठीक है, सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी पर किस राज्य में स्थित है? यह दोस्तों गुजरात में, ठीक है, यानी कि सरदार सरोवर परियोजना जो है नर्मदा नदी पर किस राज्य में है दोस्तों? ये गुजरात में है, ठीक है, ध्यान रखना है। अगला दोस्तों तैंतीस नंबर सवाल है कि मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? ये शाहजहां ने करवाया था, ठीक है। मोती मस्जिद का जो निर्माण करवाया था वो किसने करवाया था? शाहजहां ने करवाया था। अगला दोस्तों चौंतीस नंबर सवाल देखिएगा कि भारत में अंतरिक्ष आयोग एवं अंतरिक्ष विभाग की स्थापना कब हुई थी? तो भारत में अंतरिक्ष आयोग एवं अंतरिक्ष विभाग का जो स्थापना हुआ था वो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बहत्तर में भारत में अंतरिक्ष आयोग एवं अंतरिक्ष विभाग का स्थापना हुआ था। अगला दोस्तों पैंतीस नंबर सवाल देखिएगा कि सार्क का मुख्यालय कहाँ स्थित है? सार्क का मुख्यालय दोस्तों काठमांडू में स्थित है। कहाँ स्थित है? काठमांडू में सार्क का मुख्यालय स्थित है। सार्क का जो स्थापना हुआ था दोस्तों ये उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। कब हुआ था? नाइनटीन एटी फाइव को सार्क का स्थापना हुआ था। सार्क में टोटल आठ देश शामिल है। कितने देश शामिल है? आठ देश शामिल है दोस्तों सार्क में, और सार्क का मुख्यालय काठमांडू में स्थित है, ठीक है, ध्यान रखना है दोस्तों। अगला है छत्तीस नंबर कि माइक्रोफोन का आविष्कारक कौन है? वह दोस्तों ग्राहम बेल। ग्राहम बेल जो है ये माइक्रोफोन का आविष्कारक है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है सैंतीस नंबर सवाल कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार पहली बार किसको दिया गया था? वो देविका रानी को दिया गया था, ठीक है, याद रखिएगा कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जो है पहली बार किसको दिया गया था? देविका रानी को दिया गया था दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, ठीक है। अगला सवाल आपके सामने है दोस्तों, अड़तीस नंबर सवाल देखिएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों अड़तीस नंबर सवाल आपके सामने क्या कह रहा है, ठीक है, किस मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है? याद रखिए दोस्तों, काली मिट्टी को, ठीक है, काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है। मेन रूप से ये जो रेगुर मिट्टी का जो खेती किया जाता है दोस्तों, सबसे ज़्यादा कपास की खेती की जाती है। याद रखिएगा कि रेगुर मिट्टी में सबसे ज़्यादा किसकी खेती की जाती है, तो कपास की की जाती है। अगला दोस्तों उनचालीस नंबर सवाल देखिएगा कि सिकंदर की मृत्यु कहाँ हुई थी? दोस्तों बेबीलोन में हुआ था, याद रखिएगा 323 ईसा पूर्व में, ठीक है, याद रखिएगा 323 ईसा पूर्व में सिकंदर की मृत्यु हुआ था, बेबीलोन में हुआ था। कहाँ हुआ था? बेबीलोन, ठीक है। अगला दोस्तों 40 नंबर सवाल है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यह दोस्तों न्यूयॉर्क में स्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थापना हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को, याद रखिएगा 24 अक्टूबर 1945 को यूएनओ का स्थापना हुआ था। उसी को क्या बोलते हैं दोस्तों? UNO, UNO United Nations Organisation, संयुक्त राष्ट्र संघ, ठीक है। इसका जो मुख्यालय है न्यूयॉर्क में स्थित है और इसका स्थापना हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को, ठीक है। इसमें टोटल कितना देश शामिल है दोस्तों? याद रखिएगा यूएनओ में इसमें टोटल एक सौ तिरानवे देश शामिल है। कितना देश शामिल है? एक सौ तिरानवे देश। एक सौ तिरानवे जो देश शामिल हुआ था वो दक्षिणी सूडान था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला दोस्तों इकतालीस नंबर सवाल आपके सामने है कि विश्व में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? वह दोस्तों सुपीरियर झील। कौन सी है? सुपीरियर झील जो है ये विश्व में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, सुपीरियर झील, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला दोस्तों अगर पूछेगा कि भारत में सबसे बड़े मीठे पानी की झील कौन सा है दोस्तों, तो बुलर झील जो है जो भारत में सबसे बड़े मीठे पानी का झील है। और भारत में सबसे बड़े खारे पानी का झील कौन सा है? वो दोस्तों चिल्का झील। चिल्का झील कहाँ स्थित है? उड़ीसा में। और बुलर झील जम्मू कश्मीर में स्थित है, ठीक है, ध्यान रखना है। अगला दोस्तों बयालीस नंबर सवाल आपके सामने है कि भारत में संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? तो भारत में संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है ये किस देश के संविधान से लिया गया है? ये दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है, ठीक है। संविधान संशोधन का जो उल्लेख है किस अनुच्छेद में किया गया दोस्तों? तो 368, ठीक है, 368 अनुच्छेद में किया गया है संविधान संशोधन का उल्लेख, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला दोस्तों तैंतालीस नंबर सवाल आपके सामने है कि बिजली के बल्ब का तंतु किस चीज का बना होता है? तो दोस्तों टंगस्टन का बना होता है, ध्यान रखिएगा। बिजली के बल्ब का जो तंतु बना होता है वो टंगस्टन का बना होता है, ठीक है, ध्यान रखना है। अगला देखते हैं दोस्तों, अगला देखिएगा चौवालीस नंबर सवाल देखिए दोस्तों क्या कर रहा है आपके सामने, ठीक है। चौवालीस नंबर सवाल आपके सामने दोस्तों कि राज्यसभा का जो सभापति कौन होता है? वो उपराष्ट्रपति होता है, याद रखिएगा। राज्यसभा का जो सभापति होता है वो कौन होता है? उपराष्ट्रपति, ठीक है, ध्यान रखना है। अगला दोस्तों पैंतालीस नंबर कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता का प्रथम भारतीय संग्राम किसने कहा था? यह वी डी सावरकर ने कहा था। किसने कहा था? वी डी सावरकर, ठीक है दोस्तों, किसने कहा था? वी डी सावरकर दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। अगर हम बात करेंगे, ठीक है दोस्तों, देखिए देखिए दोस्तों अगला बात करेंगे, छियालीस नंबर सवाल है कि प्रोटीन का सबसे अधिक समृद्ध स्रोत क्या है दोस्तों? तो सोयाबीन एवं मशरूम है, ठीक है। प्रोटीन का जो सबसे सबसे अधिक समृद्ध स्रोत क्या है? सोयाबीन एवं मशरूम, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला सैंतालीस फोर्टी सेवन है कि विश्व में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है दोस्तों? तो अफ्रीका के सहारा क्षेत्र में होती है, ठीक है। अफ्रीका के सहारा क्षेत्र में विश्व में सबसे कम वर्षा होती है। अगर पूछेगा कि भारत में सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ होती है तो मानसिनराम मेघालय, और सबसे कम वर्षा कहाँ होती है भारत में? तो दोस्तों लद्दाख, लद, लेह में होती है। लेह कहाँ पड़ता है? लद्दाख, ठीक है। सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? लेह में, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला सवाल अड़तालीस नंबर सवाल आपके सामने है कि कुतुबुद्दीन ऐबक किस वंश का शासक था? तो गुलाम वंश का था दोस्तों ये, ठीक है, याद रखिएगा। जो कुतुबुद्दीन ऐबक था वो किस वंश का शासक था? तो गुलाम वंश का शासक था, ठीक है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक का जो मृत्यु हुआ था वो चौगान खेलते समय घोड़े से गिरकर इनका मृत्यु हो गया था कुतुबुद्दीन ऐबक का। और जो थे कुतुबुद्दीन ऐबक, ये किस वंश का शासक था? गुलाम वंश का, ठीक है। अगला दोस्तों देखिएगा, अगला दोस्तों आपके सामने, ठीक है, उनचास नंबर सवाल आपके सामने है दोस्तों, देखिए उनचास नंबर सवाल क्या अगर आपके सामने, देखिए दोस्तों, ठीक है, देखिए उनचास नंबर सवाल है कि रोम किस नदी किनारे बसा है? वो दोस्तों टाइबर नदी किनारे बसा है, ठीक है। रोम जो है किसकी राजधानी है? रोम इटली की राजधानी रोम है दोस्तों। तो रोम जो है टाइबर नदी किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट दोस्तों पचास नंबर सवाल है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? ये दोस्तों सोलह सौ ईस्वी में हुआ था, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी की जो स्थापना हुआ था वो सोलह सौ ईस्वी में हुआ था। और आपके लिए एक सवाल है दोस्तों, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। है तो सवाल है दोस्तों कि रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? इसका जो आंसर है आपको कमेंट बॉक्स में बताना दोस्तों। और प्लीज़ वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप लोग बताइएगा, ठीक है। इस तरह से सेशन लाया जाए या फिर कैसे लाया जाए दोस्तों, ठीक है। तो आपको प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताना है कि वीडियो कैसा लगा, क्लास कैसी लगी, ठीक है दोस्तों। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।